Welcome to my channel. इस वीडियो में हम समझेंगे स्टैंडर्ड यूनिट्स ऑफ volume और साथ ही साथ हम ये भी समझेंगे कि कैसे हम डिफरेंट यूनिट्स ऑफ volume को, volume का इंटर कन्वर्जन करते हैं, मतलब कन्वर्जन कैसे होता है एक यूनिट से दूसरे यूनिट में। ठीक है, तो यहाँ पर volume के यूनिट्स को समझने के लिए पहले पहले लेंथ के यूनिट्स को समझना जरूरी है। क्यों जरूरी है मैं आपको समझाता हूँ। देखिए, मैं यहाँ पर दो कॉलम बना लेता हूँ। एक है, एक मैं टॉपिक ले लेता हूँ units of length, okay, units of, units of length, ठीक है। और दूसरा जो है मैं ले लेता हूँ units of volume, units of volume. मैं ऐसा क्यों कर रहा हूं, क्योंकि लेंथ के यूनिट्स से ही volume के यूनिट्स बनते हैं। ठीक है, तो जैसे कि यहां पर मैं कुछ लेंथ के यूनिट्स लूंगा, जैसे कि मैं ले रहा हूं यहां पर सबसे जो बड़ा यूनिट जो हम यूज करते हैं इस समय, मतलब अपने लाइफ में मोस्ट ऑफ द टाइम, वो हम करते हैं वन किलोमीटर। वन किलोमीटर है कि नहीं, किलोमीटर का यूज काफी ज्यादा करते हैं हम लोग। तो ये सबसे बड़ी यूनिट है जो यूज करते हैं हम लोग। इससे बड़ा यूनिट जो होता है ना, उसका यूज नहीं करते हम लोग। आ, वो सब यूज होता है जैसे कि स्पेस रिसर्च जब करते हैं हम लोग, जैसे कि स्पेस में एक अर्थ जो है दूसरे प्लेनेट से कितना दूर है, ये डिस्टेंस फाइंड करने के लिए हम थोड़ा सा इससे भी किलोमीटर से भी बड़ा यूनिट यूज करते हैं, लेकिन जनरल लाइफ में हम यूज इससे बड़ा यूनिट नहीं करते। तो हम जनरल लाइफ में एक्चुअली पढ़ रहे हैं ना, तो इसीलिए हम ज़्यादा आगे नहीं बढ़ेंगे, हम केवल कुछ ही लिमिटेड यूनिट्स ऑफ लेंथ जो है स्टडी करेंगे। ठीक है, तो वन किलोमीटर हो गया सबसे बड़ा। उससे छोटा जो होगा, इससे छोटा आपका है वन हेक्टोमीटर। ठीक है, मतलब कि इससे दस गुना छोटा, वन किलोमीटर से दस गुना छोटा। ठीक है, उसके बाद हो जाएगा वन हेक्टोमीटर के बाद क्या आएगा, हेक्टोमीटर के बाद आ जाएगा वन decametre. ठीक है, तो डी ए एम से डिनोट करते हैं, D A M, one decametre. उसके बाद मतलब कि देखिए हेक्टोमीटर से decametre जो है ना दस गुना छोटा होता है, फिर decametre से छोटा जो है दस गुना होता है वन मीटर, फाइनली जो मीटर होता है, ठीक है, वन मीटर। वन मीटर से छोटा जो यूनिट होता है वो होता है वन decimetre, वन decimetre, और decimetre को लिखते हैं dm, ठीक है। और वन decimetre से दस यूनिट, दस गुना छोटा जो यूनिट होता है वो होता है वन सेंटीमीटर, वन क्या सेंटीमीटर। और इससे भी छोटी यूनिट होती है वन सेंटीमीटर के बाद क्या होता है? मिलीमीटर, ठीक है, मिलीमीटर, करेक्ट। तो ये जो यूनिट्स हैं इन्हीं के करस्पॉन्डिंग जो है यूनिट्स ऑफ volume बनता है। कैसे? हम लोग पढ़े हुए हैं, हम लोग ने क्या पढ़ा है कि यदि कोई एक, मान लीजिए हमारे पास है एक, मैं बना लेता हूँ एक क्यूबाइड, ठीक है, क्यूब बना लेता हूँ मैं एक क्यूब, और ये मान लीजिए एक क्यूब है, थोड़ा टाइम लगेगा बस बन जाएगा। तो एक क्यूब के जो लेंथ, ब्रेथ और हाइट होते हैं तीनों क्या होते हैं? इक्वल होते हैं, है कि नहीं? और मान लीजिए कि हमारे पास ये बन गया, ठीक है, मान लीजिए कि इस क्यूब के जो लेंथ, ब्रेथ और हाइट है वो तीनों के तीनों कितने हैं? One kilometre, one kilometre, one kilometre है, ठीक है। तो वन किलोमीटर, वन किलोमीटर यदि होगा, वन सॉरी यहाँ पर यदि हम ये लेते हैं यूनिट इसका वन किलोमीटर, और ये भी लंबाई ले लेते हैं वन किलोमीटर, और ये भी ले लेते हैं वन किलोमीटर, तो इस क्यूब के अंदर का जो स्पेस है, मतलब इसका जो volume है वो कितना होगा? तो जो इसका volume होगा वो होगा one kilometre length into breadth, breadth कितना है? वन किलोमीटर ही है, और हाइट कितनी है? ये भी है वन किलोमीटर। तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा आपको वन किलोमीटर क्यूब, है कि नहीं? तो ये जो वन किलोमीटर क्यूब है ना, वह किलोमीटर जो लेंथ है इसके corresponding units of unit of volume आया है। मतलब किलोमीटर यदि लेंथ लेते हैं, कौन सा लेंथ, मतलब लेंथ, ब्रेथ और हाइट, लेंथ, ब्रेथ और हाइट क्यूबाइड का या फिर क्यूब का, जो हम लेंथ, ब्रेथ और हाइट यदि मेजर करेंगे किलोमीटर में, तो उसके करस्पॉन्डिंग जो यूनिट ऑफ volume आएगा वो आएगा किलोमीटर क्यूब। और किलोमीटर क्यूब को हम यहाँ पर लिख देंगे वन किलोमीटर क्यूब, ठीक है, किलोमीटर के क्यूब, किलोमीटर करस्पॉन्डिंग जो है वन किलोमीटर क्यूब आएगा। लेकिन ये जो किलोमीटर क्यूब जो है ना वो यूज नहीं करते हम लोग। क्यों नहीं करते? क्योंकि ये सबसे बहुत बड़ा मतलब डिस्टेंस हो जाएगा, तो ऐसा क्यूब कभी आप नहीं देखेंगे लाइफ में। क्योंकि ये बताइए वन किलोमीटर का यदि लेंथ है, इसका मतलब कि आपके जो जहाँ जिस सिटी में रहते हैं या फिर जिस विलेज में आप रहते होंगे उस पूरे विलेज को कवर कर लेगा ये। तो ऐसा क्यूब तो आप देखे नहीं होंगे जो पूरे विलेज जैसा बड़ा हो या फिर पूरे सिटी को कवर करते हुए उतना बड़ा हो, ऐसा तो होगा नहीं। इसीलिए इस वन किलोमीटर क्यूब का यूज हम नहीं करते, तो इसका यूज हम नहीं करते, ठीक है। अब आते हैं वन हेक्टोमीटर में। तो वन हेक्टोमीटर का मतलब क्या? वन हेक्टोमीटर यदि लेंथ होगा इसका लेंथ, ब्रेथ और हाइट, तो बनेगा हमारा यूनिट वन हेक्टोमीटर क्यूब, क्योंकि तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर one hectometre into one hectometre into one hectometre, तो वन हेक्टोमीटर क्यूब हो जाएगा। तो वन हेक्टोमीटर क्यूब भी एक यूनिट है volume का, लेकिन इसका यूज हम नहीं करते क्योंकि ये भी बहुत बड़ी यूनिट है और इतने बड़े क्यूब का कहीं यूज करते नहीं है, इसलिए इसका भी यूज नहीं करते। उसके बाद नेक्स्ट है dm, D A M, decametre. तो वन decametre यदि लेंथ होगा ये, तो वन decametre का यूज जो है कहीं कहीं पर होता है, तो वन decametre क्यूब ये एक यूनिट है volume का इस लेंथ के करस्पॉन्डिंग, मतलब कि किसी क्यूब का या क्यूबाइड का लेंथ, ब्रेथ और हाइट यदि decametre में दिया हुआ है तो उसका जो volume का यूनिट होगा वो होगा वन decametre क्यूब, ठीक है। अच्छा, वन मीटर, अब यहाँ पे आ जाते हैं वन मीटर, तो इसका यूज तो डेफिनेटली होता है वन मीटर वाला। तो वन मीटर का यदि लेंथ ब्रेथ हाइट है, जैसे यहाँ पर जो दिया हुआ है, यदि हम ये मिटा दें और यहाँ पर केवल हम मीटर का यूज करें, ठीक है, केवल मीटर का, ओके, जैसे यहाँ पर ये मान लीजिए कि वन मीटर है, ये भी वन मीटर है और ये भी वन मीटर है, तो जो volume आएगा वो कितना आएगा, जो volume आएगा, जो volume आएगा वो आएगा one metre multiplied by one metre multiplied by one metre, means आएगा वन Metre Cube, है कि नहीं। तो ये जो वन Metre Cube होगा ना, वो volume का यूनिट होगा जब लेंथ, ब्रेथ और हाइट को मेजर करेंगे मीटर में, ठीक है। क्लियर हो रहा है सब कुछ? ये बहुत बेसिक से बता रहा हूं मैं, तो एकदम कोई डाउट नहीं रहेगा इसमें, आप सब कुछ समझ जाओगे, कन्वर्जन भी समझेंगे और Litre को भी समझेंगे कि Litre क्या होता है, ठीक है। अब आते हैं नीचे इसके, देखिए मीटर से जो डे, जो decimetre होता है वो दस गुना छोटा यूनिट होता है मीटर से। तो वन decimetre यदि हम लेते हैं लेंथ, ये decimetre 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 यदि लेंथ ब्रेथ और हाइट, तो उसका जो यूनिट होगा volume का वो आएगा decimetre cube, means one decimetre cube. और यदि सेंटीमीटर लेते हैं तो आप जानते हैं इसका तो यूज हम पढ़ ही चुके हैं इसके पहले वाले एक्सरसाइज में। तो वन सेंटीमीटर क्यूब ये होगा जब सेंटीमीटर लेंथ लेंगे, लेंथ का यूनिट। यदि लेंथ का यूनिट मिलीमीटर लेते हैं, मिलीमीटर, तो उस समय जो volume का यूनिट होगा वो होगा वन मिलीमीटर क्यूब, ठीक है। तो ये हैं आपके units of volume corresponding to units of length. अब यहां पर समझिएगा, हम यहां पर समझ लेते हैं कि कैसे यहां पर रिलेटेड है वन Litre. तो वन Litre किसको बोलेंगे इसमें से? तो देखिए यहां पर जो यूनिट्स ऑफ volume में लिखा हुआ हूं ना, इसी में से कोई एक है जो वन Litre के बराबर होता है, ठीक है। मतलब यदि इसका यहाँ पर मैं दिखाऊं, यदि ये जो वन मीटर लिखा हुआ है इसको मैं मिटा दूं और ये भी मैं मिटा दूं, और मैं चाहता हूं कि ये वन Litre कब होगा, मतलब इस क्यूब का volume जो है वन Litre कब होगा, ये मैं निकालना चाहता हूं। मतलब अब मैं समझना चाहता हूं कि Litre क्या होता है, Litre की यूनिट में हम ये क्यूब का यदि volume निकालना चाहें तो कैसे निकालेंगे। तो ध्यान दीजिए यहाँ पर, ये जो decimetre क्यूब लिखा है ना, decametre decimetre, ये जो dm क्यूब, इसी पॉइंट इसी पॉइंट से समझना है सब कुछ, ठीक है। ये जो decimetre क्यूब है, ये वन decimetre क्यूब जो होता है ना, वही बराबर होता है वन Litre के।
वन क्या होता है? वन Litre के बराबर होता है। मेरे कहने का मतलब यह है कि यदि एक क्यूब लिया जाए, यहाँ पर क्यूब है ना, यदि क्यूब का लेंथ यदि मान लीजिए कि वन decimetre है और ब्रेथ भी कितना है, वन decimetre है और हाइट भी कितना है, वन decimetre है, तब इसका जो volume आएगा, ये पूरा volume आएगा, वो क्या आएगा, one D M multiplied by one D M, means one decimetre multiplied by one decimetre multiplied by one decimetre. ये नहीं होता है लेंथ ब्रेथ हाइट, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, वन decimetre क्यूब मिलेगा। और ये जो volume है ना वन decimetre क्यूब, यही बराबर होता है वन Litre के, मतलब इसी को हम लोग बोलते हैं वन Litre, मतलब इसी का अलग नाम है वन Litre. समझ में आ गया ना? मतलब वन decimetre क्यूब जो है वन Litre के बराबर है, ये आप मान लो, यही माना गया है और यही नाम जो है दिया गया है। तो one litre equal to one decimetre cube, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर थिंग जो मैं लिखा हूँ ये है, ये जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। One decimetre cube equal to one litre, ठीक है, समझ गए, ओके। अब जो है ये जो वन सेंटीमीटर क्यूब है वो तो सेंटीमीटर क्यूब जानते ही हैं, सेंटीमीटर यदि लेंगे लेंथ तो सेंटीमीटर क्यूब निकालेंगे। तो अब यहाँ पर आप समझना है, अब समझ गए कि Litre क्या होता है और ये सारे units of volume different different तरीके से यूज किए जाते हैं सारे के सारे। बस हम किलोमीटर क्यूब और हेक्टोमीटर क्यूब का यूज नहीं करते, लेकिन decametre क्यूब का यूज भी किया जाता है, Metre Cube का यूज किया जाता है, और Litre का तो आप जानते ही हैं हर जगह यूज किया जाता है। जब भी कोई दूध वाला आपके घर आता है या फिर आप पानी लेते हो तो वो Litre में ही लेते हो, है कि नहीं? तो ये सारे सेंटीमीटर क्यूब का यूज किया जाता है बहुत छोटे यूनिट्स में, ठीक है। और ये वन मीटर मिलीमीटर क्यूब का भी यूज किया जाता है जब हम एक सेल का, एक आपकी बॉडी का जो सेल होता है उसका volume निकालते हैं, ठीक है, तो मिलीमीटर क्यूब का यूज करते हैं हम, या फिर किसी मॉलिक्यूल का volume निकालते हैं तो मिलीमीटर क्यूब का यूज करते हैं, या उससे भी छोटे छोटे volume का यूज करते हैं हम लोग, तो वो सब आप पढ़ेंगे बाद में, ठीक है। तो अब यहाँ इसके बाद क्या करना है, अब नेक्स्ट स्लाइड में हम जो है समझेंगे इसी के बाद कि कन्वर्जन कैसे करेंगे, ये इंपॉर्टेंट चीज है, है कि नहीं। मतलब एक volume का यूनिट दिया रहेगा तो उसको दूसरे यूनिट में कैसे कन्वर्ट करेंगे, या फिर Litre में दिया रहेगा तो Metre Cube में कन्वर्ट कैसे करेंगे, या फिर Litre में दिया रहेगा तो सेंटीमीटर क्यूब में कैसे करेंगे, या फिर Litre में दिया रहेगा तो मिलीमीटर क्यूब में करेंगे, या फिर मिलीमीटर क्यूब में दिया रहेगा तो Litre में कैसे कन्वर्ट करेंगे। ये कन्वर्जन हम जस्ट अभी इसके बाद समझेंगे।
अब हमें यदि volume के यूनिट्स में इंटर कन्वर्जन समझना है, कन्वर्जन ऑफ volume के यूनिट्स का, तो हमें समझना होगा पहले लेंथ के जो यूनिट्स होते हैं इनको कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो ये जो बेसिक यूनिट्स मैंने लिखा हुआ है इसमें क्या है, देखिए वन किलोमीटर जो है, यदि मैं इनमें और इनमें रिलेशन निकालूं तो वन किलोमीटर जो है वो बराबर होता है टेन एच एम के, मतलब टेन हेक्टोमीटर के, ठीक है। मीन्स दस गुना, मतलब कि हेक्टोमीटर से जो किलोमीटर होता है वो दस गुना बड़ा होता है, केवल दस गुना बड़ा होता है, ठीक है। वैसे ही इन दोनों में यदि मैं रिलेशन निकालूं, इसमें और इसमें, ठीक है, किसमें, हेक्टोमीटर में और decametre में, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि वन हेक्टोमीटर जो होता है वो बराबर होता है टेन decametre के, ठीक है, मतलब कि टेन टाइम्स बड़ा होता है हेक्टोमीटर का यूनिट decametre से। और यदि मैं decametre और मीटर में रिलेशन निकालूं तो मीटर से decametre दस गुना बड़ा होता है। मीन्स मैं लिख सकता हूं कि one D A M means decametre is equal to लिख सकता हूं टेन मीटर, ठीक है। और यहाँ पर आप फिर से देख सकते हैं कि मीटर, मीटर में और decimetre में, ये क्या है, नीचे वाला decimetre है ये, तो इसमें जो रिलेशन होता है वो होता है कि one metre equal to ten decimetre, मतलब दस गुना दस गुना बस रहेगा, ठीक है। ऊपर वाला जो है नीचे वाले से दस गुना बड़ा है बस। तो यहाँ पर देखिए अब इसमें और इसमें क्या होगा, तो इसमें जो है वन decimetre जो होगा वो बराबर होगा टेन सेंटीमीटर के, ठीक है। और वैसे ही यहाँ पर देखिए वन सेंटीमीटर जो है वन एम एम से क्या रिलेशन है, तो वन सेंटीमीटर जो है वो बराबर होता है टेन एम एम के। तो ये जो सीक्वेंस है यदि आप याद कर लेते हैं तो आपको बहुत कुछ पता चल जाएगा इस तरीके से, ठीक है। लेकिन अब आपको समझना पड़ेगा वो एक, एक चीज़ और कि यदि हम दो दो का रिलेशन निकालें तो क्या होगा। जैसे मान लीजिए कि इसमें और इसमें निकालना चाहते हैं तो क्या रिलेशन होगा, तो हम इसको ऐसे करेंगे वन किलोमीटर इक्वल टू कितना decametre, तो देखिए दो बार जंप कर रहा है ना यहाँ से, मतलब एक बार यहाँ से यहाँ, उसके बाद से यहाँ से यहाँ, तो दो बार जंप करने का मतलब ये हो गया कि टेन एक बार मल्टीप्लाई नहीं करेंगे टेन से, बल्कि दो बार करेंगे, मीन्स दो जीरो लगाएंगे हम, मीन्स यहाँ पे कर लेंगे हम hundred decametre D A M, मतलब वन किलोमीटर बराबर होता है हंड्रेड decametre. ये दो जंप किया हम। अब यहाँ पर मान लीजिए कि मैं वन मीटर से जंप करूँ दो बार यहाँ पे, मतलब कि वन मीटर में कितना सेंटीमीटर, तो हम जानते हैं कि वन मीटर में कितना होता है हंड्रेड सेंटीमीटर। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा दो जीरो है, ठीक है, दो जीरो, तो वन मीटर में कितना हो गया हंड्रेड सेंटीमीटर। तो वैसे ही आप किसी में भी निकाल सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं आपको तुरंत यहाँ पे ले जाऊँ कि वन decametre और वन एम एम में क्या रिलेशन होगा, तो आप तुरंत कर सकते हैं कि कितनी बार जंप किया है ये देख लीजिए। तो एक दो तीन चार, इसका मतलब कि चार जीरो जो रहेंगे, मीन्स आप ऐसे लिख सकते हो कि one D A M, one decametre बराबर होता है चार जीरो लगा दीजिए वन के आगे, तो वन के आगे one two three four, means ये हो गया कितना ten thousand, ten thousand M M millimetre, means one decametre is equal to ten thousand millimetre. तो आप जो है समझ गए कि कैसे हम लेंथ के यूनिट्स का कन्वर्जन करते हैं। लेकिन आपको यहाँ पर डायरेक्टली अब थोड़ा सा उल्टा समझाता हूँ मैं। मान लीजिए कि वन एम एम को चेंज करना है आ, मीटर में, मान लीजिए वन एम एम को चेंज करना है किसमें, मीटर में, तो हम कैसे लिखेंगे? तो हमें क्या करना होगा, अब जैसे नीचे से ऊपर यदि जाना होगा तो हमें डिवाइड करना पड़ेगा, तो जितनी बार ऊपर जाएँगे उतनी बार डिवाइड करना पड़ेगा टेन से। देखिए यहाँ पर कितने बार गए, एक बार गए यहाँ पर एम एम से सेंटीमीटर में ऊपर गए ऐसे, फिर ऐसे गए, फिर ऐसे गए। तो आपको चेंज करना है वन मिलीमीटर को मीटर में, तो ऐसे लिखना पड़ेगा वन मिलीमीटर बराबर वन अपान, अब नीचे से डिवाइड करेंगे, ठीक है, वन में डिवाइड कर देंगे, मतलब वन एम एम में डिवाइड कर देंगे कितना से, जितनी बार ऊपर गए होंगे, एक बार, दो बार, तीन बार, तीन बार जा रहे हैं ना, थ्री जीरो लगा देंगे, मतलब कि one upon one thousand metre, ठीक है। तो मतलब उल्टा यदि करना हुआ कन्वर्ट तो आपको वन अपान डिवाइड करना पड़ेगा, यदि ऊपर से नीचे करना है तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये समझ गए आप कि कैसे करना है। अब जब आपको ये समझ में आ गया कि लेंथ के यूनिट्स का कैसे करते हैं कन्वर्जन, तो आपको ये volume में कन्वर्ट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। क्यों? क्योंकि देखिए समझिएगा ध्यान से, यदि हमें यदि हमें कन्वर्ट करना है कि वन decimetre क्यूब बराबर कितना होता है सेंटीमीटर क्यूब, यदि आपको ये करना है तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा कि one decametre, one sorry one decimetre बराबर समझना पड़ेगा कि कितना सेंटीमीटर होता है। तो वन decimetre बराबर होता है टेन सेंटीमीटर। यहाँ पर हमने लिखा है वन, यहाँ पे लिखा हूँ, ये रहा, ये रहा वन decimetre बराबर टेन सेंटीमीटर होता है। तो यदि आप ये जानते हैं तो ये लिखने के बाद आपको सेंटीमीटर क्यूब निकालना है ना, तो दोनों तरफ क्यूब कर दीजिए। मीन्स वन decimetre का यदि हम क्यूब निकालेंगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, राइट साइड में भी क्यूब करना पड़ेगा, मतलब टेन सेंटीमीटर का क्यूब निकालना पड़ेगा। इसका मतलब कि क्या हो जाएगा ये ten centimetre multiplied by ten centimetre multiplied by ten centimetre, मतलब ये हो जाएगा कितना, वन के आगे तीन जीरोज सेंटीमीटर क्यूब, मतलब कि वन थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब होता है किसके बराबर, वन decimetre क्यूब के बराबर, मतलब कि one dm cube means one decimetre cube बराबर होता है वन थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब। इसका मतलब ये हो गया कि वन, एक और बात हम यहाँ पर पढ़े हुए हैं कि वन decimetre बराबर होता है यहाँ पर वन Litre, है कि नहीं, अभी पढ़े हम लोग कि वन decimetre के बराबर वन Litre होता है। इसका मतलब कि यहाँ पर लिख सकते हैं हम वन Litre, इसकी जगह पर लिख सकते हैं हम वन Litre, तो वन Litre बराबर हो गया कितना, one thousand centimetre cube, right. ये हो गया एक रिलेशन, ठीक है। तो ये जो रिलेशन है ये काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि सेंटीमीटर क्यूब से Litre में डायरेक्ट है रिलेशन दे दिया। अब आपको ये पता करना हो कि मीटर और Litre में क्या रिलेशन है, तो क्या करना पड़ेगा, कुछ करना नहीं है, आपको स्टार्ट करना है Litre से। जैसे मान लीजिए कि वन Litre बराबर कितना Metre Cube होता है, आपको ये पता करना है कि वन Litre बराबर how much metre cube. तो कैसे फाइंड करेंगे, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सिंपली ऐसे करना है, पहले आपको वन Litre बराबर लिखना पड़ेगा कि कितना decimetre क्यूब होता है। तो आप जानते हैं वन decimetre क्यूब होता है, केवल यही याद रखे रहिए, ठीक है। और आप ये भी जानते हैं कि वन decimetre, अब यहाँ पर देखिए, अब ये आ गया लेंथ का यूनिट वन decimetre, तो आप ये पता करिए कि वन decimetre जो है कितना मीटर होता है वन decimetre बराबर। तो हमने देखिए यहाँ पर लिखा है वन decimetre जो है मीटर में कन्वर्ट करना है, मतलब नीचे से ऊपर जाना है, तो नीचे से यदि ऊपर जाना है तो डिवाइड करना पड़ेगा। इसका मतलब कि आप लिख सकते हैं कि वन decimetre बराबर हो जाएगा वन अपान टेन मीटर, ठीक है। और यदि आपने फाइंड कर लिया कि वन decimetre बराबर होता है वन अपान टेन मीटर, इसका मतलब कि यहाँ पर वन decimetre की जगह पर लिख सकते हैं वन अपान टेन मीटर, और आप लिखेंगे जब यहाँ पर वन अपान टेन मीटर तो इसका हो जाएगा क्यूब, क्योंकि पावर यहाँ पे थ्री है, तो ये हो जाएगा कितना, क्यूब करने पर मिल जाएगा वन अपान, ये हो जाएगा वन थाउजेंड, क्योंकि तीन बार एक क्यूब करना पड़ेगा, और ये हो जाएगा metre cube. Means one litre बराबर होता है one upon one thousand metre cube. और इसी को आप थोड़ा सा क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, मीन्स यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि वन Litre बराबर इतना, तो इतना अपन वन लिख सकते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए इधर से इधर और इधर से इधर, क्या मिलेगा, मिल जाएगा आपको वन इंटू वन, इधर से करेंगे तो क्या मिलेगा वन इंटू वन मतलब वन, और ये हो जाएगा metre cube, one metre cube बराबर हो जाएगा टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे वन Litre में तो मिल जाएगा, सॉरी वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे Litre में तो मिल जाएगा वन थाउजेंड Litre. मतलब कि वन Metre Cube बराबर होता है वन थाउजेंड Litre. आपको ये भी मिल गया, और आपको ये भी मिल गया कि वन Litre बराबर कितना Metre Cube होता है, कितना होता है one upon one thousand metre cube. तो ये भी रिलेशन आपको मिल गया एक। तो कहने का मतलब कि आप किसी भी volume के यूनिट को कन्वर्ट कर सकते हैं दूसरे से, बस आपको पता होना चाहिए कि कैसे हम लेंथ के यूनिट्स को कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, क्योंकि लेंथ के यूनिट से ही तो बना हुआ है तीन बार मल्टीप्लाई करके volume का यूनिट, है कि नहीं। मैंने ये शुरू से ही बता दिया है, सब कुछ समझा दिया है। तो इसमें से किसी को किसी के रूप में आप कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे मैं आपको एक और एग्जांपल बस दे देता हूँ, और ये फाइनल एग्जांपल है, अब इसके बाद नहीं बताऊंगा, ठीक है। तो जैसे इसको मान लीजिए कि वन एम एम क्यूब बराबर कन्वर्ट करना है आपको वन हेक्टोमीटर क्यूब में, मान लीजिए, ठीक है। मतलब कि आपको ये पता करना है कि वन मिलीमीटर क्यूब बराबर how much hectometre cube, यदि आपको ये पता करना है तो आपको फाइंड करना पड़ेगा पहले पहले ये बात कि वन एम एम बराबर how much hectometre होता है, पहले ये फाइंड करना पड़ेगा, मतलब लेंथ वाला फाइंड कर लीजिए। तो वन मिलीमीटर बराबर होता है हेक्टोमीटर में, तो देख लीजिए यहाँ पर कितने ऊपर गए हैं, तो यहाँ पर गए ये एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, मैंने पांचवी बार में यहाँ पे आ रहा है ना, तो मतलब कि यहाँ पर वन अपान डिवाइड करेंगे, नीचे से ऊपर जा रहे हैं ना तो डिवाइड करेंगे, तो वन अपान ये दो तीन चार पाँच इतना हेक्टोमीटर आएगा। तो वन मिलीमीटर बराबर होता है वन अपान वन लाख, वन लाख हेक्टोमीटर। अब यहाँ पर क्या करना होगा, अब यहाँ पे Metre Cube का निकालना है, तो दोनों तरफ क्या कर दीजिए, क्यूब कर दीजिए, यहाँ पे क्यूब करेंगे और यहाँ भी क्यूब कर देंगे, तो ये मिल जाएगा आपको वन अपान वन मिलीमीटर क्यूब, और ये बराबर हो जाएगा, इसका क्यूब करेंगे, देखिए बहुत बड़ा नंबर आ जाएगा, वन अपान क्या करना है, तीन बार ये मल्टीप्लाई करना है, मीन्स एक के आगे कितनी बार, पाँच का पाँच पाँच बार तीन, मतलब तीन बार करना पड़ेगा, पाँच पाँच मीन्स फिफ्टीन आएगा, मीन्स आप लिख सकते हैं ten to the power fifteen, ten to the power fifteen लिख देते हैं, हेक्टोमीटर क्यूब ऐसा होगा।
तो खैर ये कन्वर्जन कभी पूछेगा नहीं, लेकिन केवल देखिए आपको जो है ना volume में कन्वर्जन केवल पूछ सकता है कि मिलीमीटर से सेंटीमीटर क्यूब में कन्वर्ट करिए, या फिर सेंटीमीटर से decimetre क्यूब में करिए, या फिर decimetre से मीटर में करिए, या ऊपर से नीचे की तरफ। और इसके ऊपर जो ये तीन यूनिट्स है ना, इसका यूज ही नहीं होगा volume के कन्वर्जन में, तो इसको भूल ही जाइए, केवल आप प्रैक्टिस कर लीजिए यहाँ से यहाँ तक। जैसे मैं कुछ क्वेश्चन दे देता हूँ यहाँ पर, आप करिएगा इसको। आप पता है, आप बताइए कि 20 decimetre क्यूब, ठीक है, इतना बराबर how much, how much centimetre cube होता है, ये जरूर बताइएगा आप। और ये कमेंट बॉक्स में निकाल करके आप मुझे बताइए कि ये 20 decimetre क्यूब बराबर how much centimetre cube होता है। यदि आप करेक्ट आंसर बताएंगे तो मैं आपको जरूर रिप्लाई करूंगा कि हाँ आपने करेक्ट आंसर बताया है, या आप देखें इस वीडियो को, और इससे मुझे ये पता चलेगा कि आप लास्ट तक देखे हैं और आपको समझ में आ गया है कि मैंने यहाँ पे क्या बताया है आपको, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, और इससे क्या होगा कि आप इस चैप्टर के जो भी मतलब volume से कन्वर्जन का जो भी मतलब टॉपिक रहेगा या कोई भी क्वेश्चन रहेगा तो आप इसमें बहुत आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। वैसे मैं सारे क्वेश्चन सॉल्व करूंगा इसमें और आपको सारे, अ, क्वेश्चंस का सोल्यूशन मिल जाएगा, तो वो भी आप देख सकते हैं। Okay, thank you so much for watching. Like कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और दोस्तों को बताइए, और देखते रहिए मेरे साथ, बने रहिए, क्योंकि मैं आपके साथ क्लास।